हेलो एवरीवन, आज मेरे को यहाँ टू वीक्स कंप्लीट हो गए हैं। तो मेरे जो टू वीक्स का जो एक्सपीरियंस रहेगा वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। प्लीज़ इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि जब आप UK आएंगे तो ये वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा, आपका थोड़ा यहाँ पर इजी हो जाएगा। मैं आपको प्रॉपर और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि आपका जो क्वारंटीन रहेगा उन टेन डेज़ में आपको क्या करना रहेगा, like N I N number apply करना है, कैसे करना है, क्या प्रोसेस है, बैंक अकाउंट ओपन करना है, कैसे करना है, तो फुल डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि मैंने किया वो मैं आपको भी बताऊंगा। इससे आपको रियली इजी हो जाएगा यहाँ पर, और थोड़ा सा आपको गाइडेंस भी मिल जाएगा। तो मैं आपको बताता हूँ, और मैं आपको आप एक एक एडवाइस ज़रूर दूंगा जो वहाँ यहाँ पर मैंने फ़ील किया है या जो फेस किया है। आप ना टेन डेज़ का जो एयरबीएनबी से बुक करेंगे वो टेन डेज़ का मत करिए, वो कम से कम दो वीक का तो करिएगा, क्योंकि जब आप यहाँ पर UK में इंटर होते हैं तो वो तो आपका जीरो डे गिना जाता है और फिर दस दिन का क्वारंटीन रहता है, तो ग्यारह दिन तो ऐसे ही निकल जाते हैं। आप उसको टू वीक का वहाँ पर से बुक करके आइएगा इंडिया से, और अगर हो सके तो जो वन मंथ या टू मंथ का जो अकोमोडेशन है वो भी आप इंडिया से बुक करके आएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पर ना अकोमोडेशन की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, रूम मिल ही नहीं रहे हैं। इंडिया में ऐसा लगता था कि ना तीन सौ चार सौ pounds में मंथली का रूम मिल जाएगा कपल्स के लिए, लेकिन अब यहाँ पर कंडीशन थोड़ी चेंज हो गई है, छः सौ सात सौ पाँच सौ pounds में वो भी बड़ी मुश्किल से मिल रहा है। तो आप इंडिया से अगर बुक करके आएंगे तो आपके लिए थोड़ा ईज़िली ईजी हो जाएगा, और नहीं भी आएंगे तो आप क्वारंटीन में कैसे अपनी अकोमोडेशन सर्च करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो फर्स्ट मैं बात करता हूँ कि आपको क्वारंटीन में आपको <clears throat> क्या क्या करना रहेगा जो टेन। <clears throat> तो आपको क्वारंटीन में फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, फर्स्ट तो आता है सिम का। तो अगर आप मोस्टली तो सबको vfs ग्लोबल इंडिया से ही सिम प्रोवाइड कर दी जाती है, मैक्सिमम लोगों को वहाँ से मिल जाती है। जिन लोगों को नहीं मिली है वो एयरपोर्ट से ले सकते हैं, नहीं भी लेंगे तो भी काम चल जाएगा। अगर आपके अकोमोडेशन में वाईफाई है तो व्हाट्सअप कॉलिंग हो जाती है और नेट मिल जाता है तो ईज़िली हो जाता है। लेकिन आप सिम लेकर ही आएँ, क्योंकि जब आप N I N number apply करेंगे, bank account के लिए अप्लाई करेंगे तो UK का नंबर चाहिए रहेगा और वो क्वारंटीन में आप इजीली फिर कर पाएंगे। तो एयरपोर्ट से आप सिम ले लीजिए। सिम मैंने <clears throat> मेरे को तो vfs से मिली हुई थी, लाइका की सिम है, अच्छा नेटवर्क है और उसके जो रिचार्ज रेट भी हैं वो भी अच्छे हैं, तो आप लाइका ले सकते हैं, अच्छी सिम है। सेकंड, आपको जो सिम की बात करना है वो N I N number apply करना है। कैसे करना है उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूँ। जैसे आप लिंक ओपन करेंगे तो इजी है, आप इजीली उसको फिल कर पाएंगे। प्रॉपर जब फिल करने के बाद आप <clears throat> आप उसको सबमिट करेंगे तो एक आपके मेल पर पीडीएफ आएगा। वो पीडीएफ का आपको प्रिंट आउट लेना है और फिर पोस्ट ऑफिस में जाके उसको पोस्ट करना है। वो तो आपको क्वारंटीन के बाद ही करना रहेगा, लेकिन आप जब आप लिंक ओपन करेंगे तो सारी चीज़ें आपको एकदम क्लियर हो जाएंगी, ईजी है। लेकिन NIN number अप्लाई आपको करना <clears throat> ज़रूरी इसलिए है क्योंकि बिना NIN number के आपको ना कोई भी लीगल जॉब नहीं मिलेगी। तो अगर आपको क्वारंटीन के बाद अगर जॉब चाहिए तो NIN number मस्ट है। विदाउट NIN number के आपको कोई भी जॉब नहीं देगा। NIN number जो है वो एक से दो महीने बाद आता है, लेकिन जब आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो आपको <clears throat> NIN reference number मिल जाएगा और वो रेफरेंस नंबर से आपका काम ईजिली हो जाएगा। <clears throat> थर्ड जो आपको करना है वो ना जो बैंक रहता है उसमें आपका अकाउंट ओपन होना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो भी सैलरी आएगी आपकी वो ऑब्वियसली आपके अकाउंट में ही आएगी, कोई कैश का तो इधर ज़्यादा ऐसा कोई सीन है नहीं। तो आप अपना बैंक अकाउंट जो है वो ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं क्वारंटीन टाइम में। बैंक ऑफ scotland हुआ और मोन्जो हुआ, ये दोनों जो बैंक हैं वो अपन को फैसिलिटी देते हैं ऑनलाइन बैंकिंग की। तो आपको मैं बोलूँगा कि अगर मोन्जो में आप ओपन करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। उसका <clears throat> उसका जो डेबिट कार्ड है वो भी दो से तीन दिन में आपके एड्रेस पर डिलीवर्ड हो जाता है। मैंने भी उसी में ओपन किया है, उसकी लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में देता हूँ। इजी प्रोसेस है, <clears throat> बस उनको पासपोर्ट स्कैन करके देना रहता है, तो उसी लिंक में आपको प्रॉपर वे में सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो आपको सिम परचेस करनी है, आपको NIN number अप्लाई करना है, आपको bank account number apply <clears throat> bank account के लिए अप्लाई करना है, और फोर्थ जो है जॉब, जॉब के लिए भी आपको क्वारंटीन में ही अप्लाई करना है। जैसे ही आपका क्वारंटीन ख़त्म होगा तो ईज़िली आपकी जॉब आपके हाथ में होगी, लेकिन उसके पहले आपको NIN number और बैंक अकाउंट, ये दो चीज़ें तो मस्ट हैं, इनके बिना आपको कहीं भी जॉब नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले दूसरे या तीसरे दिन आप ये दोनों चीज़ों को अप्लाई कर लें, एक हफ्ते में ये दोनों चीज़ें आपको मिल जाएंगी। फिर आप जॉब अप्लाई करें। जॉब अप्लाई के लिए <clears throat> प्रॉपर वे में एक रिज्यूम रेडी करें। रेडी करने के बाद यहाँ पे ना अमेज़ोन हुआ और मैकडोनल्ड्स हुआ और अपना डोमिनोज हुआ और बहुत सारे होलसेल मार्केट हैं, सारे की वेबसाइट पे जाएं आप, सबको मेल करें। डेफिनेटली आपकी आपको जॉब जो है ना मिल जाएगी, क्योंकि ना काम करने वाले बंदों की ना बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है अभी यहाँ पर। तो आप जब अप्लाई करेंगे तो अगर वहाँ से मेल रिवर्ट आता है तो आपको NIN number और आपका बैंक अकाउंट उनको मेल करना रहता है, इसलिए आप पहले बैंक अकाउंट और अपना NIN number ले लें।
आपने सिम कार्ड ले लिया है, आपने NIN number अप्लाई कर दिया है, आपने बैंक अकाउंट ओपन करा लिया है, आपने जॉब के लिए अप्लाई कर दिया है। उसके बाद आपको ना अकोमोडेशन का भी देखना रहेगा, क्योंकि यहाँ अकोमोडेशन का भी बहुत ही गड़बड़ सीन चल रहा है। अकोमोडेशन बहुत ही सर्च करने में प्रॉब्लम आ रही है। तो आप जो आपका जो क्वारंटीन रहेगा उसमें ना बहुत कम से कम मैं तो बोलता हूँ कि पचास से साठ जगह अप्लाई कीजिए अकोमोडेशन का, तब जाकर आप एक अच्छी अकोमोडेशन फाइंड कर पाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपके लास्ट दो तीन बच दो तीन दिन बचे हुए हैं आप उसमें अप्लाई करें, प्रॉब्लम में फंस जाएंगे। इसलिए आपको एक वीक के बाद ही अप्लाई करना चालू करना रहेगा, तो आप एक अच्छी अकोमोडेशन फाइंड कर पाएंगे। और सीरियसली इन सब बातों का ध्यान रखना, अगर आप प्रॉपरली ये सब चीज़ें फॉलो करेंगे ना तो यहाँ पर आपका टाइम बहुत बच जाएगा और आपका थोड़ा जो लाइफ है बहुत ईजी हो जाएगी। ये तो हो गया क्वारंटीन का। अब आपको क्वारंटीन जैसे ही आपका ख़त्म हो जाएगा उसके बाद सबसे पहले तो आपको next day BRP card collect करने के लिए आपको पोस्ट ऑफिस जाना रहेगा। जो भी आपने पोस्ट ऑफिस का एड्रेस दे रखा है वहाँ पर जाइएगा तो अपना पासपोर्ट और पासपोर्ट लेकर जाइएगा। और जो वीज़ा के टाइम जो आपको एक लेटर आता है ना, वो <clears throat> वो लेटर आपको लेके जाना रहेगा। ये दो चीज़ें वहाँ पर आप पोस्ट ऑफिस में दिखाएंगे तो वहाँ से आपको बीआरपी कार्ड ईज़िली मिल जाएगा। बीआरपी कार्ड बहुत ही मस्ट रहता है। एक दफ़ा आप अपना पासपोर्ट मिस कर सकते हैं, लेकिन बीआरपी कार्ड आप अपने पास ही प्रॉपर वे में रखिएगा, क्योंकि अगर ये गुम गया तो थोड़ा सा प्रॉब्लम में आप फंस जाएंगे। बिना बीआरपी कार्ड के यहाँ पर कुछ भी नहीं होने वाला है। उसके बाद आप नेक्स्ट डे या फिर सेम डे आप अपनी यूनिवर्सिटी जाइएगा, वहाँ से एक रेफरेंस लेटर मिलेगा बैंक अकाउंट ओपन के लिए, क्योंकि आपका एक ऑनलाइन बैंकिंग रहेगा। उसके अलावा भी एक आप अपना अकाउंट खुलवा लीजिए, ओपन करा लीजिए, वो भी एक ज़रूरी है, क्योंकि प्रॉपर वे में एक अकाउंट्स भी होना ज़रूरी है। तो यूनिवर्सिटी से जो रेफरेंस लेटर मिलेगा वो बीआरपी कार्ड और आपका अकोमोडेशन का एड्रेस प्रूफ, ये तीन चीज़ें आप अपना बैंक में दिखाएंगे तो ईज़िली किसी भी अच्छी बैंक में, गवर्नमेंट बैंक में आपका जो है अकाउंट ओपन हो जाएगा। अकाउंट ओपन होने के बाद आपको आपने जो भी ऑनलाइन अकोमोडेशन सर्च की हैं वो फेस टू फेस एक बार देख लीजिए, क्योंकि कई बार फ्रॉड हो जाता है। तो प्रॉपर वे में आप एक बार चेक कर लीजिए अपनी अकोमोडेशन और फिर आप उसको फाइनल कर सकते हैं। अकोमोडेशन चेक करने के बाद आप अपने जो भी आपने ऑनलाइन जॉब अप्लाई की हैं, जो भी उनके इंटरव्यू लाइनअप हुए हैं, आप प्रॉपर जो भी आपका शेड्यूल बना हुआ है उसमें आप अपना जाइएगा, प्रॉपर इंटरव्यू दीजिए। तो क्या है कि एक से दो हफ्ते में, मे बी दो हफ्ता तो बहुत ज़्यादा हो गया, एक हफ्ते के अंदर ही अंदर आपको क्या है कि ईज़िली जॉब मिल जाएगी। ऐसा जॉब का तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि जॉब तो बहुत सारी अवेलेबल हैं और आपको ईज़िली मिल भी जाएंगी।
ये सारी चीज़ें मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ। लिटरली अगर ये सा, सा, सारी चीज़ आप फॉलो कर लेंगे ना तो बहुत बहुत हेल्प मिल जाएगी आपको, बहुत ज़्यादा इजी हो जाएगा। कि एक्चुअली क्या है कि यहाँ आने पर ना इंडिया से बहुत बहुत ज़्यादा अलग सिस्टम है ना, सारी चीज़ें डिफरेंट है, अलग है। तो आप अगर ये सारी चीज़ें फॉलो कर लेंगे तो आपका थोड़ा यहाँ पर बहुत इजी हो जाएगा, बहुत सारे आपकी जो प्रॉब्लम है वो शॉर्ट आउट हो जाएंगी। और एक चीज़ और, जैसे ही आपका क्वारंटीन ख़त्म हो जाता है ना तो यहाँ पे ना बस पास के लिए आप अप्लाई कर दीजिए मंथली का। I think साठ पाउंड के समथिंग समथिंग में ना मंथली बस पास बनता है। कितनी भी बार आप उसमें पब्लिक ट्रांसपोर्ट से जो बसेस रहती हैं उनसे आप ट्रैवल कर सकते हैं। और अगर आप अपना स्टूडेंट आईडी कार्ड वहाँ पर शो करेंगे तो कुछ आपको शायद 10 से 15 पाउंड के समथिंग डिस्काउंट भी मिल जाता है। होपफुली आपको ये वीडियो हेल्प करेगा, पसंद आएगा। And please guys subscribe my channel. Thank you so much, thank you.